नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ओमन डी ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस बाईस के मुकाबले नंबर तेईस के बारे में, जो कि फ्रेंड्स खेला जाएगा क्यू यू टी और ए जेड ए के बीच में। तो फ्रेंड्स डेट एंड टाइम की यहाँ पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं। इकतीस दिसंबर को ये मुकाबला खेला जाएगा नौ बज के तीस मिनट पर शाम के टाइम पे भारतीय समय अनुसार। उसके बाद फ्रेंड्स वेन्यू के बारे में अगर बात करें तो ये मुकाबला अल अमीरात स्टेडियम पर खेला जाएगा, जो कि फ्रेंड्स मिनिस्ट्री टर्फ ग्राउंड पर खेला जाएगा, जो कि फ्रेंड्स ओमान में है। तो फ्रेंड्स पिच रिपोर्ट के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप जब भी dream 11 की टीम चुनते हो, कोई भी और फंतसी टीम चुनते हो, तो आपको पता होना चाहिए कि उस दिन की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है और उस दिन का बैटिंग ऑर्डर क्या होने वाला है। साथ ही साथ फ्रेंड्स कौन सा बॉलर कितने ओवर डालेगा ये भी आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ फ्रेंड्स आपको जो है प्लेयर्स के जो स्टेट्स के बारे में पता होना चाहिए, प्लेयर्स का स्टेट्स ऑन द वेन्यू पता होना चाहिए, हेड टू हेड टीम के सामने स्टेट्स कैसा है इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यही सारी बातें इस वीडियो के अंदर में डिस्कस करेंगे, वीडियो को एंड तक देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उससे पहले फ्रेंड्स बात कर लेते हैं थोड़ी सी पिच रिपोर्ट के बारे में। तो अगर पिच रिपोर्ट के बारे में फ्रेंड्स बात करें तो ये जो जो पिच है friends ministry ministry turf one की जो पिच फ्रेंड्स आपको देखने को मिलेगी, वहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो है बॉलर्स को थोड़ी सी ज़्यादा मदद देखने को मिल रही है, यानी कि एक बॉलिंग फ्रेंडली पिच यहाँ पर देखने को मिल रही है। टी ट्वेंटी के मुकाबले जरूर है, पर फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है 120 से 130 का स्कोर ही बन पा रहा है लास्ट के कुछ मैचों से। वहीं फ्रेंड्स बॉलर्स को अर्ली स्विंग देखने को मिल रहा है शुरुआत के चार से पाँच ओवर्स में, वहीं स्पिनर्स को भी जो है थोड़ा सा टर्न देखने को मिल रहा है। अगर फ्रेंड्स कोई भी टीम यहाँ पर जो है पहले खेलती है, वो अगर एक सौ साठ का स्कोर यहाँ पर एक सौ पचास से साठ का स्कोर बना लेती है तो फ्रेंड्स वो एक कम्पिटेटिव टोटल होगा, उस उस टोटल को जो है टीम जो है आसानी से डिफेंड कर सकती है। बाकी फ्रेंड्स Telegram को अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा। Telegram को ज्वाइन करने की लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। बाकी आप चाहें तो डायरेक्ट सर्च करके भी हमारे साथ जुड़ सकते हो। वी ग्यारह जी फंतसी जाके सर्च कीजिएगा Telegram पे, Telegram चैनल मिल जाएगा। पर फ्रेंड्स बात ये आती है कि Telegram चैनल को ज्वाइन करना जरूरी क्यों है। मैच के शुरू होने से दो से तीन घंटे पहले, दो से तीन घंटे पहले वहाँ पर आपको सारे के सारे प्लेयर्स का स्टेट्स मिल जाता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स आपको प्लेइंग इलेवन मिल जाती है, बैटिंग ऑर्डर बॉलिंग ऑर्डर वो भी आपको मिल जाता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स आपको बताऊँ तो आपको जो है ग्रैंड लीग की चार से पाँच टीमें, कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस। साथ ही साथ मैं आपको बताऊं तो फ्रेंड्स जो है एक जो डाटा आपको नहीं मिल पाएगा इस वीडियो में, वो आपको Telegram पे मिलेगा। मैं बता दे रहा हूँ, जो फ्रेंड्स दो से तीन घंटे पहले मिलेगा उसका फ्रेंड्स बताऊं तो यहाँ पर वो डेटा है आपको जो है on the venue player performing, on the venue player performing और head to head player performing. Head to head में कैसा प्लेयर ने परफॉर्म किया है और उस वेन्यू पर कैसा परफॉर्मिंग किया है प्लेयर्स ने, तो उसके बारे में बात करेंगे। वो शेयर कर दिया जाएगा Telegram पे, तो Telegram को जाके जरूर से ज्वाइन कर लो। पर बात कर लेते हैं वेन्यू स्कोरिंग पैटर्न के बारे में। तो फ्रेंड्स अभी तक के जो मुकाबले खेले गए हैं वो यहाँ पर 24 बैट फर्स्ट करने वाली टीम जीती है, इकतीस मुकाबले बॉल फर्स्ट करने वाली टीम जीती है। जो भी टीम टॉस जीतेगी बॉल फर्स्ट करने का निर्णय लेगी, क्योंकि फ्रेंड्स बॉलर्स को थोड़ी सी ज़्यादा मदद है। वहीं फ्रेंड्स एवरेज फर्स्ट इनिंग के स्कोर की बात करें तो एक सौ उनचास, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर एक सौ तैंतीस है। हाईएस्ट टोटल की बात करें तो दो सौ दस है, लोएस्ट टोटल की बात करें तो चौंसठ है दस विकेट पर, जो कि फ्रेंड्स नेमन और ने, नेपाल और ओमान के बीच में बनाया गया था। वहीं फ्रेंड्स लास्ट के मुकाबले की बात कर लेते हैं पेस वर्सेज स्पिन के बारे में। तो फ्रेंड्स लास्ट के मुकाबले में चौदह विकेट गिरे थे, आठ पेसर्स को मिले थे, छः स्पिनर्स को, लगभग सेम है, क्योंकि फ्रेंड्स पेसर्स को जो है शुरुआत के ओवर में अर्ली स्विंग देखने को मिला था, इसलिए फ्रेंड्स पेसर्स को जो है थोड़े से ज़्यादा विकेट वहाँ पर मिले हैं। वहीं स्पिनर्स को भी सेम मदद देखने को मिली थी, जो मैंने आपको पिच रिपोर्ट में बताया है। टीम फॉर्म की बात करें फ्रेंड्स तो कैरम की टीम की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर लास्ट के पाँच मुकाबलों में तीन मुकाबलों को विन किया है। वहीं फ्रेंड्स अजयवा की बात करें तो फ्रेंड्स इन्होंने जो है लास्ट के जो है पाँच मुकाबलों में चार मुकाबलों को फ्रेंड्स ये जो है टीम हारी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर विन करने की जो है चांसेज क्वेरम के ज़्यादा है, क्योंकि फ्रेंड्स क्वेरम के काफ फिलहाल क्योरम के पास काफ़ी अच्छे खासे बल्लेबाज भी हैं, काफ़ी अच्छे खासे बॉलर भी हैं। क्योरम थंडर्स की फ्रेंड्स प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करेंगे, बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ अजेबा की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करेंगे, बैटिंग ऑर्डर और बॉलिंग ऑर्डर के बारे में बात करेंगे। वहीं फ्रेंड्स बात कर लेते हैं क्यूरम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। कश्यप प्रजापति कश्यप प्रजापति फ्रेंड्स ओपनिंग करते हुए दिखेंगे टीम की तरफ से। लास्ट के मुकाबले में चार रन बनाए थे, उससे पिछले मुकाबले में ग्यारह, पचानवे, दस, छिहत्तर और बावन, यानी कि बेहतरीन प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में। साथ ही साथ फ्रेंड्स बात करूँ तो इस मैच में आप इनको वाइस कैप्टन या कैप्टन के तौर पर मत देखना, क्योंकि फ्रेंड्स ये बॉलिंग नहीं कराते हैं, ये बॉलिंग फ्रेंडली पिच है। वहीं फ्रेंड्स जे सिंह की बात करें, जतिंदर सिंह जो कि कैप्टन है टीम के, ये भी ओपनिंग करते हैं फ्रेंड्स कश्यप प्रजापति के साथ। नौ पंद्रह, नौ छब्बीस और एक पाँच कुछ इस प्रकार की पारियां लास्ट के जो मुकाबले खेले उसमें इन्होंने फ्रेंड्स खेली हैं। एस खान की बात करें तो फ्रेंड्स ये ओपनिंग यहाँ पर वन डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखते हैं। वहीं फ्रेंड्स ये आपको बॉलिंग भी कराते हुए दिखते हैं। साथ ही साथ वन डाउन की पोजीशन पर बेहतरीन पारियां खेली हैं। ओवर भी फ्रेंड्स अपनी टीम की तरफ से दो से तीन डालते हुए दिखते हैं। वहीं फ्रेंड्स बात करें इकसठ रन बनाए थे लास्ट के मुकाबले में, बॉलिंग कराई थी पर विकेट इनको नहीं मिला था। छियासठ रन चार विकेट और अट्ठाईस रन के साथ जो है कोई भी विकेट नहीं मिला था तीसरे मुकाबले में। वहीं फ्रेंड्स बात करें एस कुमार के बारे में तो लास्ट के तीन मुकाबलों में यहाँ पर मैंने आपको इनका स्टेटस दिखाया है। लास्ट के कुछ मुकाबलों में जीरो आठ चार तीन बासठ नौ और छः कुछ इस प्रकार की पारियां खेली हैं लास्ट के मुकाबले में एस कुमार जो कि एक विकेट कीपर के तौर पर खेलते हुए नजर आते हैं क्यूरम थंडर्स की टीम की तरफ से। एक खान के बारे में बात करें, एक ऑलराउंडर के तौर पर टीम में खेल रहे हैं फ्रेंड्स। साथ ही साथ फ्रेंड्स आपको ये जो है चार चार ओवर डालते हुए दिखते हैं टीम की तरफ से, पूरे के पूरे चार ओवर। कभी कभी की बात है फ्रेंड्स जो है टीम अगर सामने वाली जल्दी ऑल आउट हो जाती है तो इनको जो है तीन से दो ओवर मिलते हैं, वरना फ्रेंड्स इनको जो है चार ओवर क्लियर इनके एक खान के हैं। वहीं दो रन के साथ एक विकेट, पाँच रन के साथ जीरो विकेट, आठ रन के साथ एक विकेट और चौंतीस रन के साथ तीन विकेट लास्ट के मुकाबलों में इन्होंने जो है हर मुकाबले में बॉलिंग कराई है और फ्रेंड्स हर मुकाबले में इनका जो है बैटिंग का नंबर आया है, जो है थर्ड डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखाई देते हैं एक खान। वहीं फ्रेंड्स बात करेंगे यहाँ पर वुक्का पत्तनम के बारे में, एस बुक्का पत्तनम के बारे में। उसके बाद एक रन के बाद आपको खेलते हुए दिखेंगे इस मैच में जीरो रन के साथ एक विकेट, दो रन के साथ एक विकेट, बॉलिंग जरूर कराते हुए दिखेंगे। तीन ओवर इस मैच में आपको डालते हुए दिखाई देंगे यहाँ पर एस बुक्का पत्तनम। भाई एस अनवर के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स लास्ट के मुकाबले में जो है बॉलिंग नहीं कराई थी, ना ही इनको जो है बैटिंग का नंबर आया था, पर फ्रेंड्स पहली बॉल पर ये आउट हो गए थे। वहीं फ्रेंड्स बात करें तो उससे पिछले मुकाबले में 20 रन के साथ जीरो विकेट यानी कि एक ओवर डाला था, वहाँ पर इनको विकेट भी नहीं मिला था। वहीं संदीप गौंड के बारे में बात करें फ्रेंड्स दो से तीन ओवर डालते हुए दिखेंगे संदीप गौंड। लाइकली ये टीम फ्रेंड्स छः से सात बॉलर्स का यूज करती आ रही है लास्ट के कुछ मैचों से। संदीप गौंड की बात करें नौ रन के साथ एक विकेट, बीस रन के साथ जीरो विकेट और बीस रन दो रन के साथ जीरो विकेट लास्ट के तीन मुकाबलों में कुछ इस प्रकार का प्रदर्शन किया है संदीप गौंड ने। तो फ्रेंड्स संदीप गौंड का मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिया। जी चंद्रशेखर की बात करें तो एक बॉलर के तौर पर इस टीम में खेल रहे हैं, चार ओवर पूरे के पूरे टीम की तरफ से डालते हैं, दो विकेट दो विकेट जीरो विकेट चार चार, यानी कि बेहतरीन बॉलर हैं जी चंद्रशेखर। ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में। साथ ही साथ फ्रेंड्स जी चंद्रशेखर को वाइस कैप्टन या कैप्टन के तौर पर भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी खासी बॉलिंग करा रहे हैं और काफ़ी अच्छी खासे बॉलर है। उससे पिछले का भी मैंने इनका जो है डेटा देखा, फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा खासा प्रदर्शन किया है बॉलिंग के साथ इन्होंने जो है जी चंद्रशेखर ने। एस श्रीवास्तव की बात करें तो लास्ट के मुकाबलों मुकाबलों में फ्रेंड्स एक एक विकेट इन्होंने जो है चटकाया है। हालांकि दूसरे मुकाबले में और चौथे मुकाबले में इनको कोई भी विकेट नहीं मिला था। पर फ्रेंड्स बात करें एम अंसारी के बारे में तो एम अंसारी लास्ट के दो मुकाबलों में तीन विकेट चटकाए, उससे पहले भी तो फ्रेंड्स अंसारी ने यहाँ पर जो है लास्ट के दो मुकाबलों में तीन विकेट चटकाए हैं, काफ़ी अच्छी खासी फॉर्म में चल रहे हैं। उससे पिछले मुकाबले में भी फ्रेंड्स एक एक विकेट मिला है। हर हर मैच में फ्रेंड्स चार ओवर डालते हुए दिखते हैं एम अंसारी, यानी कि एक बॉलर पे मेन बॉलर के तौर पर खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको ये तीन बॉलर जी चंद्रशेखर, एस श्रीवास्तव और मुनीस अंसारी, तीनों के तीनों फ्रेंड्स आपको खेलते हुए दिख रहे दिख रहे हैं। वहीं एस श्रीवास्तव के फ्रेंड्स आपको दो से तीन ओवर देखने को मिलेंगे, बाकी फ्रेंड्स जी चंद्रशेखर और एम अंसारी के आपको चार ओवर देखने को मिलेंगे इस मैच में। वहीं फ्रेंड्स यहाँ पर आप जो है एम अंसारी को आप अपनी ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर कतई ट्राई इनको जो है अपनी टीम में ट्राई मत करना। वहीं फ्रेंड्स बात करें अजेबा प्लेइंग इलेवन के बारे में, अजेबा टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करेंगे। एम डी ए सैफी टीम की तरफ से खेलते हैं, ओपनिंग करते हैं, एक चौबीस बाईस तेईस तीन कुछ इस प्रकार की पारियाँ खेली हैं लास्ट के मुकाबलों में। वहीं फ्रेंड्स ए शहजाद जो कि एक विकेट कीपर हैं, टीम की तरफ से ओपनिंग करते हुए नजर आते हैं अजेबा टीम की तरफ से। चार नौ दो लास्ट के प्रदर्शन, लास्ट के तीन मैचों का प्रदर्शन इतना खासा नहीं है, पर फ्रेंड्स ओपनिंग करते हैं एक विकेट कीपर के तौर पर बेहतरीन पिक रहेगी आपकी एमडी शहजाद, सतहत्तर रन के साथ सतहत्तर रन और लास्ट के मुकाबले में चौदह रन जो है बनाए हैं। उसके पहले बात करें ए वसीम के बसर के बारे में, वन डाउन की पोजीशन पर खेलते हैं, बॉलिंग नहीं डालते हुए दिखते हैं, नौ रन चौंसठ रन चार रन अट्ठावन बयालीस बेहतरीन पिक रहेगी अजयबा की टीम की तरफ से। एक जो है बैट, बैटर के तौर पर ए बसर ट्राई कर सकते हो ए बसर को अपनी टीम में। वहीं फ्रेंड्स बात करें आर डब्ल्यू अहमद के बारे में तो एक ऑलराउंडर के तौर पर खेलते हुए दिखाई देते हैं आर डब्ल्यू अहमद, सोलह रन के साथ एक विकेट, दूसरे मुकाबले में भी सोलह रन के साथ एक विकेट, तीसरे मुकाबले में चालीस रन के साथ एक विकेट, पर फ्रेंड्स जो है यहाँ पर छः रन के साथ जीरो विकेट लास्ट के मुकाबले में चार ओवर डालते हुए दिखाई देते हैं W R W Ahmed. H Mirza की बात करें तो फ्रेंड्स टीम की तरफ से सेकंड डाउन पोजीशन पर खेलते हुए, थर्ड डाउन पोजीशन पर खेलते हुए दिखाई देते हैं, पर लास्ट के मुकाबले में एच मिर्जा को सेकंड डाउन पोजीशन पर खिलाया गया था और आर डब्ल्यू अहमद को फ्रेंड्स थर्ड डाउन पोजीशन पर क्लियर कर दिया था। वहीं फ्रेंड्स आर डब्ल्यू अहमद आपको थर्ड डाउन पोजीशन पर खेलते हुए दिखेंगे और एच मिर्जा आपको सेकंड डाउन पोजीशन पर खेलते हुए दिखेंगे। एक बॉलर के तौर पर खेल रहे हैं, बॉलिंग नहीं डालते हैं। लास्ट के मुकाबले में नौ सत्रह पचासी इक्कीस छब्बीस कुछ अच्छी पारियाँ खेली हैं लास्ट के तीन मुकाबलों में। उससे पहले लास्ट का जो मुकाबला खेला है उसमें ज़रूर फ्रेंड्स इनकी जो है जो फ्रेंड्स इनकी फॉर्म गड़बड़ा गई है, क्योंकि फ्रेंड्स पिच ही कुछ इस प्रकार की है, बॉलर्स को ज़्यादा फेवर कर रही है ये पिच। वहीं फ्रेंड्स बात करेंगे डब्ल्यू अख्तर के बारे में, तो फ्रेंड्स डब्ल्यू अख्तर तेरह रन के साथ जीरो विकेट, नौ रन के साथ एक विकेट, साथ ही साथ चौदह रन के साथ zero wicket. H Mirza W Ahmed के बाद आपको यह बैटिंग करते हुए दिखेंगे लोअर ऑर्डर में। ए एल वसूली की बात करें तो फ्रेंड्स पाँच रन के साथ जीरो विकेट, एक रन के साथ जीरो विकेट, यानी कि कुछ इतना खास नहीं कर पाए हैं। हालांकि एक ऑलराउंडर के तौर पर खेल रहे हैं, बॉलिंग जरूर डाली है फ्रेंड्स दो से तीन ओवर पर फ्रेंड्स इनको विकेट नहीं मिला है। साथ ही साथ बैटिंग में भी इतना खास नहीं किया है। ए एल वसूली को आप चाहें तो फ्रेंड्स अपनी टीम से बाहर भी रख सकते हो। वहीं फ्रेंड्स बात करें एच बाहर के बारे में, तो एच बाहर यहाँ पर फ्रेंड्स एक बॉलर के तौर पर खेल रहे हैं। हर मुकाबले में बॉलिंग कराई है, हर मुकाबले में फ्रेंड्स लगभग दो से तीन ओवर डालते हुए नजर आए हैं एच बाहर। फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि लास्ट के मुकाबलों में इनको विकेट नहीं मिला है, पर तेईस रन के साथ एक विकेट लिया था। उससे पिछले मतलब तीसरे मुकाबला जो अपना खेला था एस एल वसूली लास्ट का मुकाबला खेला था, बॉलिंग नहीं कराई थी। बाकी फ्रेंड्स उससे पहले कोई भी मुकाबला नहीं खेला है। उसके बाद फ्रेंड्स नसीर अली जो कि चार ओवर डालेंगे टीम की तरफ से, आई मोहम्मद जो कि चार ओवर टीम की तरफ से डालते हुए दिखाई देंगे। लास्ट के मुकाबलों में कुछ इस प्रकार का प्रदर्शन किया है। वहीं फ्रेंड्स बात करें आई मोहम्मद के बारे में, तो लास्ट के मुकाबले में जीरो एक चार कुछ इस प्रकार के विकेट लिए हैं। बाकी दो मुकाबलों में विकेट नहीं मिला था, उससे पहले के मुकाबले में दो विकेट चटकाए थे। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पे नासिर अली का जो है फ्रेंड्स स्टेट्स। तो फ्रेंड्स फिलहाल के लिए मैंने आपको सारा स्टेट्स बता दिया है, पर फ्रेंड्स आपको प्लेयर्स का state on the venue, players का स्टेट्स ऑन द वेन्यू आपको Telegram पे मिलेगा दो से तीन घंटे पहले। दो से तीन घंटे पहले आपको प्लेयर प्लेयर्स का स्टेट्स ऑन द वेन्यू मेरे Telegram चैनल पे मिलेगा। साथ ही साथ हेड टू हेड प्लेयर का रिकॉर्ड कैसा है वो भी Telegram चैनल पे मिलेगा। तो यार Telegram चैनल को ज्वाइन करना जरूरी है। साथ ही साथ चार से पाँच ग्रैंड लीग की टीमें मिलेंगी, तो Telegram को जाके जरूर से ज्वाइन कर लो। साथ ही साथ फ्रेंड्स बात कर लेते हैं एक टीम के बारे में जो हमने फिलहाल के लिए आपको चुन के दी है। चलिए बात करते हैं उस टीम के बारे में। तो फ्रेंड्स फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पर आपको एक टीम चुन के दी है। ए शहजाद मैंने बताया था ओपनिंग करते हैं टीम की तरफ से, तो फ्रेंड्स बेहतरीन चॉइस रहेगी आपकी जो है ए शहजाद। यहाँ पर ए शहजाद को अपनी टीम में मैंने पिक कर लिया है। वहीं फ्रेंड्स कश्यप प्रजापति, एच मिर्जा और ए वसीर, तीन बैटर्स के साथ गया हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स बैटिंग फ्रेंडली पिच नहीं है, बॉलिंग फ्रेंडली पिच है। वहीं फ्रेंड्स बॉलर की बात करें तो पाँच बॉलर्स के साथ गया हूँ, दो ऑलराउंडर्स के साथ गया हूँ, बेहतरीन ऑलराउंडर्स के साथ गया हूँ, जो कि फ्रेंड्स अपनी टीम की तरफ से बॉलिंग भी कराते हुए दिखते हैं। वहीं फ्रेंड्स कश्यप प्रजापति का मैंने आपको जो है दिखाया था, एच मिर्जा और ए वसीर, तीनों का मैंने आपको दिखाया था, काफ़ी अच्छा खासा प्रदर्शन किया है बल्ले से, इसलिए मैंने इनको अपनी टीम में पिक कर लिया है। वहीं फ्रेंड्स बात करें कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर, तो यहाँ पर मैंने एस खान को अपनी टीम का कैप्टन बनाया है। वहीं वाइस कैप्टन की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने ए खान को अपनी टीम का वाइस कैप्टन बनाया है। एस खान फ्रेंड्स ज़रूर इनको जो है dream eleven में एक बॉलर के तौर पर दिखाया गया है, पर फ्रेंड्स एक ऑलराउंडर के तौर पर खेलते हैं। सेकंड डाउन से वन डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखाई देते हैं एस खान अपनी टीम की तरफ से। वहीं फ्रेंड्स बात करें ए, ए खान के बारे में तो ए खान भी अपनी टीम की तरफ से तीन से चार ओवर अपनी टीम को डालते हुए दिखाई देते हैं। साथ ही साथ लोअर ऑर्डर में काफ़ी अच्छी खासी बैटिंग भी करते हैं। वहीं फ्रेंड्स बात करेंगे डब्ल्यू अख्तर के बारे में तो ये भी अपनी टीम की तरफ से दो से तीन ओवर डालते हैं, लोअर ऑर्डर में अच्छी बैटिंग करते हैं, इसीलिए मैंने इन दो ऑलराउंडर्स के साथ गया हूँ। वहीं फ्रेंड्स बात करेंगे बॉलर्स के बारे में तो फ्रेंड्स बॉलर्स के बारे में मैं अगर यहाँ पे बात करूँ, एस खान मैंने बता दिया फ्रेंड्स सेकंड डाउन पोजीशन पर खेलते हुए दिखते हैं। ये एस खान कैप्टन बनाया है अपनी टीम का, साथ ही साथ बॉलिंग में भी अच्छा खासा प्रदर्शन किया लास्ट के मुकाबलों में। वहीं एम अंसारी, जी चंद्रशेखर, आई मोहम्मद और आर डब्ल्यू अहमद, इनको मैंने अपनी टीम में पिक कर लिया है। फ्रेंड्स सारे प्लेयर्स का मैंने आपको स्टेट्स दिखाया था, काफ़ी अच्छा खासा स्टेट्स इन्होंने जो है इनका जो है लास्ट के मैचों में रहा है, काफ़ी अच्छा खासा प्रदर्शन पाँचों के पाँचों बॉलर्स को ट्राई किया है। वहीं फ्रेंड्स आप चाहें तो जी चंद्रशेखर को वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। और फ्रेंड्स मैं बताऊं तो ए, ए खान और कश्यप प्रजापति इनमें से वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर लेना। पर फ्रेंड्स मैंने आपको मना किया है इस मैच में, ये जो फ्रेंड्स आपको देखने को मिल रही है वो एक बॉलिंग फ्रेंडली पिच देखने को मिल रही है, तो कश्यप प्रजापति को आप चाहें तो अवॉइड करके चल सकते हो। अगर चाहें एक रिस्की प्लेयर के तौर पर इनको बना सकते हो अपनी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन। वहीं फ्रेंड्स आपको जो है क्या करना है, आपको जो है ऑलराउंडर्स और बॉलर्स में से ज़्यादा कैप्टन वाइस कैप्टन को ट्राई करना है, क्योंकि बॉलिंग फ्रेंडली पिच है। साथ ही साथ उन ऑलराउंडर्स को पिक करना है जो अपनी टीम की तरफ से बॉलिंग कराते हुए दिखते हैं। बाकी फ्रेंड्स आपको प्लेयर्स का स्टेट्स ऑन द वेन्यू और हेड टू हेड टीम के सामने कैसा स्टेट्स है वो आपको Telegram पे शेयर कर कर दिया जाएगा मैच के शुरू होने से तीन घंटे पहले। तो यार Telegram को जाके जरूर से ज्वाइन करो। साथ ही साथ फ्रेंड्स नया चैनल हमने स्टार्ट किया है, काफ़ी जो है अच्छा खासा काम चल रहा है वहाँ पे, तो Telegram को जाके जरूर से ज्वाइन कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद जय भारत। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद जय भारत।